आप अगर अगर आप इसके बारे में नहीं जानते हैं तो यानि आप अलेक्टिशियन है तो बेकार है कहीं भी जाएंगे कुछ समझ में नहीं आएगा पो कैसे चेक करना नहीं करना है इसका पूरा इस पर सिंबल बना हुआ है यहां पर ऑफ का है सबसे फर्स्ट यह होगया एंपियर का ठीक है जिसे अभी अगर कोई बीचीज आपका चालू है यहां से यहां पर कि यह सिंबल बना हुआ है तो आप दिए इस तरीका से यह सबसे फरस्ट श्टेप बताएं आपको यहां पर रखना नहीं देखिए जब इस एक बताएगा आपका मोटर या आपका कुई भीशी चीज कितना वो करें यह नहीं एंपियर जैसे देखिए अभी हमारा यह एक सठ ले रहा है इस तरीका से आप तीनों फेस पे लगा कर सकते हैं आपका मोटर कितना करेंट ले रहा है एंपियर ले रहा है और दूसरा स्टेप आपको बताते हैं यह हो गया आपका भोल्ट चेक करने का आपका इस पे कितना पावर आ रहा है 220, 380, 440 इस पे हम आपको यह दिखाएंगे दूसरा स्टेप है आपका पावर यहाँ यहाँ रखे इस तरह देखिए आप देख सकते हैं 220 आपका यहाँ पे आप इस तरीके से आप रखे और चेक क प्याँ आपको बताते हैं यह जैसे हो गया यह लिखाएं देखे यहाँ पे लिखा भी है लिकाह भी है बिसाय कुछ पर आपका डी सी हो गया ठीक है डी बटरी हो गया उसके आप कर सकते हैं मिए ट्रता है न स्थे आपको सकते हैं आपका तार चतिक कर सकते हैं जैसे कितना परसेंट सही है कितना परसेंट खराब है यह आपका इदर दिखाए गए कि इस तरीके से आप वह चेक कर सकते हैं और इससेंबल बना हुआ है आप यहां पर यहां कंटीनुटी से सकते हैं कोई भी वायर खराब है अच्छा है कि इसको कि चेक करना आपको यहां इस तरीके से रखे आपका धे कि यह कंटीनुटी का हो गाता है सबसे लाश्ट में जो वाई फाई का मना हुआ यह वाई फाई का वह कंटिनूटी के लिए है आप इस से कंटिनूटी में आप लागना केबल भ्राब है आछा है जल गिया है आप इससे बारिक शाय कर सकतें तो चलिए उम्मीद करते आपको ये वीडियो अच्छा लड़ा होगा और हमारा वीडियो पूरा देखिए आप लोग तब आपको समझ में आएगा और लाइक करिए सिस्क्राइब करिए और बिलाइकर कर जो है आल पर बटन दमा दितिये और फेस्बूक पर फोलो करिए चलि अश्लाम भी